नमस्कार, welcome to AK Organic. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Oxidation level की। इससे पहले मैं functional groups पे वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसे ज़रूर देख लें, क्योंकि Oxidation level को समझने में वो आपकी मदद करेगा। तो देखो, जैसे कि मैंने बताया था कि जो functional groups होते हैं वो सभी डिफरेंट होते हैं, पर कुछ जो है सिमिलैरिटी होती है कुछ में स्ट्रक्चर में। कैसे, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड ले लेते हैं, एस्टर, अमाइड, तो इन तीनों में देखो कार्बोनिल ग्रुप है, तीनों में सिमिलैरिटी है स्ट्रक्चर में। और दूसरा जो है नंबर ऑफ बॉन्ड्स काउंट करो, ये जो carbon है जिसके पास फंक्शनल ग्रुप है, इसकी हेटेरो एटम के साथ number of bonds one two three, three इसमें है, थ्री इसमें है। इसके साथ साथ ये तीनों जो है इजीली इंटरकन्वर्टेबल है, यानी कि एसिड से इजीली एस्टर बनाया जा सकता है, एस्टर से इजीली अमाइड बनाया जा सकता है, और reverse is also true with the help of water, alcohol and amine plus appropriate catalyst की हेल्प से। तो ये इजीली कन्वर्टेबल है। तो फिर ये बोल दिया गया that carbon atoms carrying functional groups that can be interconverted without the need for reducing or oxidizing agent have the same oxidation level. यानी कि carbon एटम है carrying functional group that can be easily interconvertible, ये जो है तीनों इंटरकन्वर्टेबल हैं इजीली और किसी ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है, तो इनका सेम Oxidation level होगा, जो कि डिटरमाइन किया जाएगा by number of bonds of carbon atom with hetero atom. तो यहाँ देखो हमने काउंट किया था थ्री बॉन्ड्स हैं विद हेटेरो एटम, इसमें भी इसमें भी, तो इन्हें जो है सेम Oxidation level है, तो हमने जो है इसमें कैटेगरी में रखा है इसे three bonds to hetero atoms, और इसे नाम दे दिया गया कार्बोक्सिलिक एसिड Oxidation level, जिसमें एसिड, एस्टर और अमाइड को रख दिया। ठीक है, तो इसी बेसिस पे फिर हमने जो है जितने भी फंक्शनल ग्रुप थे उनको कैटेगराइज किया कि कितने बॉन्ड्स जो है पर्टिकुलर जो है carbon एटम जो है हेटेरो एटम के साथ बना रहा है। तो अभी देखो एल्केन था, जो एल्केन है, तो एल्केन में जो है कोई भी हेटेरो एटम नहीं है, तो zero bonds to hetero atom, इसे बोल दिया गया alkane oxidation level. Second one bond किस में पॉसिबल है, तो देखो वन बॉन्ड में अल्कोहल लेंगे, अल्कोहल में देखो इस carbon का ऑक्सीजन के साथ एक ही बॉन्ड है, तो इसे वन बॉन्ड में रख दिया गया। फिर फर्दर कौन कौन से पॉसिबल है, तो इसे नाम तो दे दिया गया अल्कोहल Oxidation level. फिर इसके साथ साथ कौन से पॉसिबल है, ईथर पॉसिबल है जिसमें carbon जो है एक ही एक बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ, या यहाँ जो है अमीन्स के केस में carbon नाइट्रोजन एक बॉन्ड, इसमें जो है एल्काइल हैलाइड्स या अराइल हैलाइड्स के केस में सिर्फ एक बॉन्ड है ना हेटेरो एटम की carbon के साथ, तो इसे जो है one bond to hetero atom यानी कि अल्कोहल Oxidation level में रख दिया।
फिर जो है एल्डिहाइड के केस में जो है नंबर ऑफ बॉन्ड दो हैं, तो सेम जो है इसे नाम दे दिया गया एल्डिहाइड Oxidation Level. और पर्टिकुलरली कीटोन में भी दो हैं, एसिटल या फिर आप कीटल ले सकते हो, उस फिर एल्काइन जो है इन्हें जो है टू बॉन्ड में रख दिया गया। अब ये देखो कि ये वन बॉन्ड में एल्कीन कैसे आया और टू बॉन्ड में एल्काइन कैसे आया। देखो इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग कि वो जो ग्रुप्स हैं, जो functional groups हैं, वो इजीली इंटरकन्वर्टेबल होने चाहिए without the need for reducing और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। यानी कि अगर ये एल्कीन जो है इस कैटेगरी में आया है तो ये कहीं ना कहीं से तो डिराइव हुआ होगा इनमें से किसी से, ये इनमें इजीली कन्वर्ट हो सकता है। तो बेसिकली हमें पता है कि एल्कीन की फॉर्मेशन हम कैसे करते हैं, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल से। तो ये सिर्फ डिहाइड्रेशन ही हो रही है, किसी भी ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट की हमें ज़रूरत नहीं है, तो इस वजह से एल्कीन को इस कैटेगरी में रखा गया। सिमिलरली एल्काइंस में, एल्काइंस अगर आपको एल्डिहाइड से एल्काइन बनाना है तो हाइड्रेशन और डिहाइड्रेशन से हो जाएगा, क्योंकि हमने क्या किया था जो मैंने आपको बताया था पिछली फंक्शनल ग्रुप के वीडियो में कि एल्काइन से एल्डिहाइड कैसे बनेगा। अब इसकी हाइड्रेशन कर दीजिए, आपके पास एल्डिहाइड आ जाएगा। तो सिमिलरली डिहाइड्रेशन और हाइड्रेशन से इसमें एल्काइन की फॉर्मेशन हो जाएगी without involvement of any oxidation और रिडक्शन प्रोसेस। इसकी वजह से जो एल्काइन है इसको इसी कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि एल्डिहाइड Oxidation Level में। फिर जैसा कि मैंने यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड का आपको बताया था, कार्बोक्सिलिक एसिड Oxidation Level, इसमें थ्री बॉन्ड्स होती हैं carbon की विद हेटेरो एटम्स। तो सभी में जो है थ्री बॉन्ड्स हैं, जैसे नाइट्राइल है सी की, एन के साथ तीन बॉन्ड है, फिर जो है एसाइल क्लोराइड है, इसमें तीन बॉन्ड है। ऐसे ही four bond to hetero atoms, carbon dioxide इसका अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें ये चार बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ, दो ये दो ये। और फिर कार्बोनेट इसी कैटेगरी में आता है, टेट्राहेलो कंपाउंड और यूरिया जो है इसमें आता है। अब देखो Oxidation Level को आप oxidation state के साथ कंफ्यूज मत करना, क्योंकि Oxidation Level क्या होता है कि आप डायरेक्ट जो है जो carbon एटम है फंक्शनल ग्रुप में उसकी नंबर ऑफ बॉन्ड्स काउंट कर लो हेटेरो एटम के साथ, वही उसका Oxidation Level है। लेकिन जब आपको oxidation state निकालनी हो तो आप सभी बॉन्ड्स कंसीडर करते हैं, ठीक है, चाहे वो carbon की सिर्फ हेटेरो एटम के साथ नहीं, carbon की carbon के साथ भी हो या carbon की हाइड्रोजन के साथ भी हो, तो उस केस में हम जो है oxidation state बोलते हैं। और जब भी हम number of bond of carbon atom with hetero atom निकालते हैं, यानी कि वो जो है Oxidation Level होता है। तो इस टेबल को समझने का मेन मोटिव क्या है कि ये देखो जो ये कैटेगरी बनाई गई है, जैसे कि स्टेटमेंट ने बोला कि पर्टिकुलर कैटेगरी में जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं या जितने भी कंपाउंड है वो इजीली इंटरकन्वर्टेबल होते हैं। तो एक तो ये इंफॉर्मेशन मिलती है, और एक अगर मैं कार्बोक्सिलिक एसिड है मान लिया, इसकी कन्वर्जन अल्कोहल में करनी है, तो ये सिंपली पॉसिबल नहीं है, आपको कोई ना कोई रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए तभी पॉसिबल होगा। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी डिफरेंट कैटेगरी से लिए हैं। देखो कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल, अगर सेम कैटेगरी के देखें तो ये विदाउट ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट की हेल्प से हो जाएंगे ये सिंपली, लेकिन अगर हम डिफरेंट कैटेगरी के लेते हैं तो हमें ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये था oxidation level के बारे में। तो अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो informative लगा हो then like, share and subscribe AK Organic। तो मिलते हैं organic chemistry के आने वाली नई वीडियोस में, तब तक के लिए take care, be healthy, be safe.